भारत सरकार की ओर से ग्रीन इंडिया मिशन स्कीम चलाई जा रही है, जिसमें इम्प्लीमेंट एजेंसी राज्य वन विभाग है। नालागढ़ फॉरेस्ट डिवीजन के तहत छह ज्वाइंट मैनेजमेंट कमेटी बनाई गई है, जो कि वन के कार्य को देखेगी। डीएफओ नालागढ़ यशुदीप सिंह ने बताया कि ग्रीन इंडिया मिशन के तहत पौधारोपण किया जाएगा, जिसके तहत सड़कों, सरकारी जमीन, श्यामलाल समेत खाली एरिया में पौधे लगाए जाएंगे। उन्होंने कहा कि जो भी प्रजातियां लगाई जा रही हैं उससे लोगों को मदद मिलेगी। उन्होंने कहा कि पौधारोपण के लिए जो एरिया चयन किया गया है उससे भूस्खलन रुकेगा और किसानों को पशुओं के चारे के लिए मदद मिलेगी।
वह एक सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम है जो भारत सरकार द्वारा चलाई जा रही है। इसमें इम्प्लीमेंटिंग एजेंसी जो है वो वन विभाग है, राज्य के वन विभाग। और हमने यहाँ पे जो नालागढ़ फॉरेस्ट डिवीज़न है, यहाँ पे टोटल छः जॉइंट फॉरेस्ट मैनेजमेंट कमेटी जिनके द्वारा इस मिशन के जो वानिकी कार्य हैं जो किए जाने हैं उनको हमने जो है गठित किया है। और उनके जितने माइक्रो प्लान हैं जो कि आने वाले समय में जो भी कार्य जो कमेटियों द्वारा किए जाएंगे उनको प्लान्स को हमने जो है बना लिया है और उनको अप्रूव भी करवा लिया है। तो जल्द ही इसी महीने से उनके कार्य जो है वानिकी के कार्य शुरू हो जाएंगे। इस मिशन के तहत जो है पौधारोपण का कार्य जो है वो किया जाएगा। गाँव में जहाँ पे सड़कें हैं, सड़कों के साथ साथ पे पौधे पौधारोपण किया जाएगा। कोई शामलात ज़मीन हो, चरान ज़मीन हो, जितनी भी सरकारी ज़मीनें जो बिल्कुल खाली पड़ी हैं वहाँ पे भी पौधारोपण का कार्य जो है इस ग्रीन इंडिया मिशन के तहत किया जाएगा। इसमें टोटल छः जॉइंट फॉरेस्ट मैनेजमेंट कमेटी बनाई गई हैं जिनके नाम है कहू निचला, भियुंकरी, बो, सौर, कटली और बहेड़ी। इसमें टोटल पांच पंचायतें भी आती हैं जिनमें से पंचायतों के नाम है कहू निचला, भियुंकरी पंचायत, सौर पंचायत, नंद पंचायत और बहेड़ी पंचायत। इसमें सबसे ज़्यादा बेनिफिट तो जी पौधारोपण से आ, हमने ये माना है क्योंकि जो भी पौधारोपण की प्रजातियां हम लगाने जा रहे हैं वो लोगों के कंसल्टेशन के द्वारा ही जो है लगाई जा रही हैं, जिसमें ज़्यादा फलदार पौधे वो लगाए जा रहे हैं और साथ ही साथ जिनमें चारा जो है उनके पत्तों से जो मिलता है लोगों को वो भी उसको जो है उनको मिल सकता है। तो इसके इस वानिकी कार्य से जितना भी पौधारोपण किया जाएगा उसकी देखभाल भी लोगों द्वारा ही की जाएगी, क्योंकि ये सारे कार्य जो हैं कमेटी द्वारा ही किए जाएंगे। कमेटी के जो भी बैंक अकाउंट्स हैं उन्हीं में ही डायरेक्टली पैसा जो है सरकार द्वारा दिया जाएगा और लोगों द्वारा ही ये पूरा कार्य किया जाएगा। मेंटेनेंस भी जो है स्थानीय लोगों द्वारा की जाएगी। जी बिल्कुल, जो लोकेशंस आइडेंटिफाई की गई हैं वो हमने सारी ऐसी लोकेशंस आइडेंटिफाई की हैं जिससे जो भी लैंड पे इरोजन हो रहा है, लैंडस्लाइड्स जहाँ पे हो रही हैं वहाँ पे हमने बैम्बू के लिए प्रपोजल्स दिए हैं। जहाँ पे लोगों के घर हैं उसके आसपास जो ऐसे प्रजातियाँ हैं जिनसे चारा का भी उपयोग किया जा सकता है वो लगाई गई हैं। सड़क के साथ साथ सुंदरता बढ़ाने के लिए जिसमें फूल अच्छे आते हैं, अमलतास प्रकार के जो पेड़ हैं उनकी प्रजातियां जो हैं वो रोपित की जाएंगी।
Himachalplusnews के लिए नालागढ़ से सुरेंद्र सिंह की रिपोर्ट।